Hello students, I Aarti ma'am welcome you all to yet another session of English worksheet number 15 dated 16 November 2020. आज का टॉपिक है पोएम ज्योग्राफी लेसन जिसके पोइट हैं जुल्फ़िकार घोष। देखो बच्चों यहाँ पे उनका ये पोएम है आपकी और ये पोइट हैं। और जो ये हम पोएम पढ़ेंगे this is based upon geography lesson आप मैप वगैरह जो ग्लोब वगैरह पढ़ते हो और जब हम एक हाइट से देखते हैं नीचे का लैंडस्केप जो नीचे की पहाड़ियाँ और वो सब चीज़ें हमें अर्थ पे दिखता है, उसके बारे में ये पोएम है। तो ये देखो given below is a poem written by the perspective of Zulfikar Ghosh who is observing city from above seeing it seated in a jet plane वो जेट प्लेन में बैठकर, ये देखो जेट प्लेन बना हुआ है यहाँ पर, और जेट प्लेन में बैठकर वो सिटी को ऊपर से देख रहे हैं। सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन होता है how does a city look when we see it from great height जब हम उसे ऊपर से देखते हैं तो वो कैसी दिखती है? छोटी वेरी स्मॉल दिखती है या क्लियर दिखती है? इसका आंसर है वैसे तो वेरी स्मॉल दिखती है। बड़ी छोटी सी दिखती है। कई बार हम ये कहते हैं ना कि आ, आ, जैसे आप आ, आ, कभी हम कुतुब मीनार का हमने जो ट्रिप किया था उसमें भी हमने देखा था कि जब हम ऊपर चढ़ जाते हैं तो एक हाइट पे जाके जब नीचे देखते हैं तो हर चीज़ छोटी दिखती है। तो यहाँ इसका आंसर होगा वेरी स्मॉल अब read the following stanza the and answer हमने करना है the questions that follows when the jet sprang into the sky sprang का मतलब होता है जंप मतलब वो जब टेक ऑफ़ करता है उसी के बारे में कह रहे हैं। It was clear why the city has developed the way it had. Seeing it scaled six inches to the mile, there seems seemed an inevitable about what on ground had looked haphazard, unplanned, and without style. When the jet sprang into the sky. अब इसमें वो क्या कहते हैं कि जब जेट जिस पे ये जो हम एरोप्लेन पे बैठते हैं वो जब जंप करता है वो जब टेक ऑफ़ करता है स्काई के अंदर आसमान में it was clear why city तब हमें पता लग जाता है कि जो हमारी सिटी है had develop the way it had तब हम ऊपर से देख सकते हैं कि वो डेवलप हो गई है, कैसे उसमें नई नई चीज़ें बन गई हैं, जैसा कि जिस वे में बनी है। और ये हम क्या देखते हैं, जब भी आपने मैप पे देखा होगा, जब भी हम बताते हैं तो ऐसे करके लिखा होता है कि जो एक इंच जो है, सिक्स इंच जो है, वो एक माइल को दिखाते हैं। ये वाला यार्ड स्टिक जो होता है, वो वहाँ पे बना हुआ होता है है ना? तो ये मैप पे बना होता है बेसिकली। तो इसी चीज़ को उन्होंने एक्सप्लेन किया है यहाँ पर।
There seems an inevitable. Inevitable का मतलब क्या होता है बच्चों? इनएविटेबल का मतलब होता है कि uh, आप ये कह सकते हो, इनएविटेबल का मतलब है which can not be avoided, जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता है। ऐसा लगता है कि इसको अवॉइड ही नहीं किया जा सकता। जो चीज़ हमें ग्राउंड पे रैंडम लगती है कि एक चीज़ यहाँ पे एक चीज़ वहाँ पे है, या फिर जो लगता है कि हैपहैज़र्ड है, यहाँ पे लिखा है ना हैपहैज़र्ड, हैपहैज़र्ड का क्या मतलब होता है? रैंडमली जो इधर उधर प्लेस करा गया है, ठीक है। अनप्लान्ड एंड विदाउट स्टाइल, जो कि ऐसे लगता है अनप्लान्ड है, कहीं पे आप देखोगे ब्रिज बना हुआ है, कहीं पे आप देखोगे आ, वो राउंड अबाउट है, तो जिसमें हमें लगता है कि ये तो प्लानिंग के साथ नहीं किया हुआ, ऐसे ही किसी ने काट के ये बना दिया, ऐसे ही किसी ने काट के ये बना दिया है, जो विदाउट स्टाइल लगता है, लेकिन ऊपर से देखने पे वो सारा क्या लगता है, एकदम क्लियर लगता है, वो देखने में एकदम ऑर्गेनाइज लगता है और हमें उसकी वजह पता चलती है कि why the city has been developed. ये लिखा है ना, had developed the way it had, ये क्यों ऐसी बनी है सिटी जो कि जैसी बनी है, ये दिखता है हमें ऊपर से, उसका कारण जो है वो ऊपर से देखने पे हमें नीचे देखने पर पता चल जाता है। यानी कि जब हम हाइट से देखते हैं, कई बार आपने देखा होगा कि आप रंगोली बनाते हो तो सामने से इतनी अच्छी नहीं लगती, लेकिन जब आप थोड़ी सी हाइट पे चले जाते हो तो वहाँ से देखते हो तो रंगोली और ज़्यादा सुंदर लगती है। सेम वे में ऐसे नीचे जो सिटी है वो जब देखने में तो लगता है कि हैपहैज़र्ड है, कोई चीज़ यहाँ पड़ी है, कोई चीज़ वहाँ पड़ी है, लेकिन जब हम ऊपर हाइट पे जाके देखते हैं तो हम उसका पर्पस पता चलता है। ये चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन की है। नेक्स्ट है यहाँ पर, when the jet reach ten thousand feet, जब जो जेट है हमारा, ये वाला जेट जो है ये टेन थाउजेंड फीट चले जाता है। It was clear why the city, why the country had cities where the rivers ran. तब हमें ये पता चलता है कि जो कंट्री है वो क्लियरली हमें दिखता है कि कहाँ कहाँ पे रिवर्स हैं सिटी के अंदर, and why the valleys are populated. और जो वैलीज हैं, आपने पता है, आपको पता है हिल होती है और ये नीचे जो उसके यहाँ पे होती है ये वैली कहलाती है। तो कहते हैं हमें पता चलता है ये वैली यहाँ पे पॉपुलेटेड क्यों है। The logic of geography that land and water attract man. अब क्यों यहाँ पे होता है तो हमें पता चलता है कि यहाँ पे लैंड होती है, समतल जगह है ना, प्लेन है ये, तो यहाँ पे इसलिए और यहाँ पे वाटर, क्योंकि रिवर्स भी आपको पता है नीचे ही फ्लो करती हैं, ऊपर से एकदम से गिर के नीचे फ्लो करती हैं, तो ये दोनों कारण जो है ये अट्रैक्ट करता है मैन को, जिससे कि वो यहाँ पर बस जाए। And when the and was clearly delineated and when the jet reach the ten thousand feet. ये सब चीज़ें हमें कब दिखती हैं? डेलिनेटेड का मतलब होता है पिक्चर, पिक्टोरियल दिखना या फिर पिक्चर क्लियर हो जाना या पिक्टोरियल बन जाना। ये जैसे देखो आपका ये बना हुआ है ना, ये जो आ, आपकी ये पिक्चर्स बनी है ना, ये ये कहलाती है डेलिनेटेड, ठीक है। हमें क्लियरली दिख जाता है, उसकी पिक्चर जो है वो हमें क्लियरली ऊपर से दिख जाता है क्या सीन कहाँ पे क्या चल रहा है। ये कब दिख जाता है? जब हम बहुत ऊंचाई पे, जो कि टेन थाउजेंड फीट की ऊंचाई है, वहाँ से जेट से, इस जेट से बैठ के देख रहे हैं। क्योंकि हमने ये पूरा जो पोएम है, ये जो जुल्फ़िकार घोष हैं उन्होंने जेट से बैठ के देखी है बेटा, जेट से बैठ के देखी है। उन्हीं का पर्सपेक्टिव का मतलब होता है व्यू पॉइंट, उनका व्यू पॉइंट दिखाता है। चलो अब हम क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं। Seen from the window of an aeroplane the city appears. अब कैसी दिखती है सिटी? सिटी जो है वो हैपहैजर्ड दिखती है ना ग्राउंड पे। ये देखो लिखा है, आ, ये देखो आ, यहाँ पे लिखा है about that what a ground has looked haphazard unplanned. तो from the window of the airplane the city appears haphazard as on the ground, neat as an as a map, as developed as necessary. तो यानी कि it was clear why the city had developed the way it had. तो इसका आंसर होगा, ये देखो यहाँ पे लिखा है जैसी वो है वो क्यों है, हमें राइट आंसर मार्क करना है। तो बेटा ये राइट आंसर है, द डेवलप हैज़ डेवलपमेंट जो है वो क्यों हुई है उसका नेसेसरी पड़ता है, चलता है। और ये भी हमारा क्लियर है कि हैज़ हैपर हैपहैजर्ड एज ग्राउंड, हमें ये पता चलता है कि वो जो सिटी है वो जो हैपहैजर्ड लग रही है ग्राउंड पे वो एक्चुअली क्यों है, ठीक है। दोनों ही चीज़ें हमें पता चलती हैं, लेकिन मोस्ट रेलिवेंट इसका थर्ड आंसर है। फिर इसके बाद है question number second, what word in the stanza means which can not be avoided. आपको मैंने इसका मतलब पहले ही इनएविटेबल बता दिया। हमारे पास दो ऑप्शंस थी, हैपहैजर्ड, हैपहैजर्ड का मतलब होता है रैंडम, इधर उधर कहीं पे भी बिखरा हुआ है। इनएविटेबल का मतलब होता है जिसको अवॉइड नहीं किया जा सकता। तो इसका आंसर आपका हो गया inevitable. What did attract the man, man को क्या अट्रैक्ट करता है? देखो यहाँ लिखा answer, the land and water attract the man. तो आंसर सी हो जाएगा, the land and water attract the man, ठीक है। फिर है question number four, from a height a mile got reduce to dash inches. अब इसका आंसर देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, from it has developed the weight has seeing it scaled six inches to the mile. तो इसका मतलब हमारे पास आंसर आ गया। तो हम यहाँ कहेंगे यहाँ पे from the certain height a mile got reduce to six inches, यहाँ पे आप लिखोगे सिक्स, सिक्स इंचेस, ठीक है। फिर है what was clear when the jet reach ten thousand feet. अब इसने पूछा कि जब टेन थाउजेंड फीट ऊपर हो गया, क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा ये है, तो हमारे को क्या पता चला, when the jet reach ten thousand feet it was clear that why the city had country has developed cities with the rivers ran under and why the valley was populated.
ठीक है, ये हमारा पूरा आंसर हो जाएगा, आंसर नंबर फाइव। ठीक है, तो ये तो बच्चों थी आपकी वर्कशीट जिसको भी हमने इजीली कर लिया और ये बहुत इजी थी इस बार की, और आपका ये जो है वो बेस्ड है ज्योग्राफी पोएम पे। होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा।